नमस्कार, आप देख रहे हैं mahua khabar और आपके साथ मैं हूं क्रांति सिंह। हमारे इस खास बुलेटिन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इस खास बुलेटिन में हम आपको दिखाएंगे दिन भर क्या कुछ रहा politics में हलचल। देखिए हमारे इस खास बुलेटिन PURABIA POLITICS में।
बिहार की राजनीति पर अमित शाह का बड़ा बयान। हाजीपुर से चिराग, अन्य चार सीटों पर अब कौन? कुशवाहा ने लगाया पार्टी से नाराजगी पर पूर्ण विराम। अब बीजेपी पर क्यों बरसे समाजवादी पार्टी प्रमुख अखिलेश यादव? चुनाव से पहले प्रशांत ने क्यों घेरा नीतीश को? कार्यक्रम में गृह मंत्री बिहार की राजनीति पर बोले शाह। हाजीपुर से एलजेपीआर मुखिया चिराग पासवान लड़ेंगे चुनाव। पूर्णिया सीट से चुनाव लड़ने की तैयारी में जुटे पप्पू यादव। लालू के करीबी के यहां प्रवर्तन निदेशालय की छापेमारी। प्रत्यय अमृत बने गृह विभाग के अपर मुख्य सचिव। लोकसभा चुनाव से पहले प्रशांत का नीतीश पर तंज।
आज एक कार्यक्रम को संबोधित करते हुए केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कई मुद्दों पर चर्चा की और लोकसभा चुनाव से पहले कई बड़े मुद्दे गृह मंत्री ने जनता के सामने रखे। इतना ही नहीं, गृह मंत्री अमित शाह ने बिहार में नई बनी एनडीए सरकार और बिहार की राजनीति पर भी बयान जारी किया। आपको बता दें कि गृह मंत्री अमित शाह ने नीतीश कुमार के साथ दोबारा से सरकार बनाए जाने को लेकर रणनीतिक रूप से सही कदम बताया। वहीं गृह मंत्री से जब नीतीश कुमार के फिर पलटी मारे जाने को लेकर सवाल किया गया तो उन्होंने जवाब में कहा, हम वही है जहां हम पहले थे, हम गंगा किनारे थे और गंगा किनारे ही हैं। बिहार यूनिट की नेगोशिएशन का नतीजा आपके सामने है। हम बिहार में पहली बार नीतीश कुमार जी से ज्यादा सीटों पर लड़ रहे हैं, पहली बार बड़े भाई की भूमिका में आए हैं, यह हमारे लिए बड़ी बात है। इसी के साथ पशुपति पारस के एनडीए से बाहर जाने को लेकर गृह मंत्री अमित शाह ने आगे कहा कि उनके साथ अब समझौते की गुंजाइश नहीं बची है, पूरा परिवार साथ रहता तो अच्छा रहता। बता दें कि बिहार में लोकसभा सीट शेयरिंग के तहत पशुपति पारस की पार्टी को एक भी सीट नहीं दी गई है, जबकि चिराग पासवान को पांच सीटें दी गई। इससे नाराज पशुपति पारस ने केंद्रीय मंत्रिमंडल से इस्तीफा भी दे दिया है।
लोकसभा चुनाव से पहले बिहार के सीएम नीतीश कुमार को एक और बड़ा झटका लगा है, जहां जेडीयू चिकित्सा प्रकोष्ठ के जिला अध्यक्ष डॉक्टर अजय कुमार ने बीते दिन मंगलवार को अपने पद से त्यागपत्र दे दिया। इसे लेकर डॉक्टर कुमार ने बताया कि पार्टी में प्रजापति समाज को राजनीतिक स्तर पर उपेक्षा की जा रही है। उन्होंने कहा कि कुम्हार प्रजापति समन्वय समिति के नेतृत्व में पटना के बाबू सभागार में आयोजित सम्मेलन में मुख्यमंत्री को आमंत्रित किया गया था, लेकिन वे समाज को उपेक्षा करते हुए इसमें शामिल नहीं हुए थे। उन्होंने साथ ही कहा कि इन सभी कारणों के आहत होकर मैं इस्तीफा दे रहा हूं। इसी के साथ आपको यहाँ बताते चले कि इससे पहले केंद्रीय मंत्री और जेडीयू के राष्ट्रीय महासचिव अली अशरफ फातिमी ने जेडीयू से इस्तीफा दिया था। उन्होंने अपना त्याग पत्र मंगलवार को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को भेज दिया।
एलजेपी रामविलास के मुखिया चिराग पासवान बिहार के हाजीपुर लोकसभा सीट से चुनाव लड़ेंगे। इस तरह एलजेपी रामविलास ने एक सीट पर अपना कैंडिडेट तय कर लिया है। हालांकि अभी अन्य चार सीटों पर उम्मीदवारों की घोषणा नहीं की गई है। इस बात की जानकारी सामने आई है कि जल्द ही अन्य सीटों पर प्रत्याशियों का ऐलान कर दिया जाएगा। आपको बता दें कि चाचा पशुपति पारस को लेकर चिराग पासवान ने कहा कि वे एनडीए के साथ रहेंगे या नहीं, ये फैसला उन्हें लेना है। उन्हें तय करना है कि वे पीएम मोदी के साथ 400 पार सीटें हासिल करने की राह में रोड़ा बनेंगे या नहीं। आपको बता दें कि आज बुधवार को एलजेपी रामविलास के संसदीय बोर्ड की बैठक हुई, जिसमें चिराग पासवान ने हाजीपुर से सीट लड़ने पर मुहर लगाई। हालांकि बुधवार को हुई बैठक में जमुई, वैशाली, हाजीपुर, खगड़िया सीटों पर कौन चुनाव लड़ेगा, इस पर सहमति नहीं बन पाई। दरअसल लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर एनडीए के सीट बंटवारे में एलजेपी में चिराग पासवान के गुट को पांच सीटें मिली, जबकि उनके चाचा पशुपति पारस के गुट आरएलजेपी को एक भी सीट नहीं मिली। लोकसभा चुनाव के मद्देनजर SP पार्टी और कांग्रेस पार्टी गठबंधन करके चुनावी मैदान में उतरेगी। इस बात पर सहमति बनने के बाद माना यह भी जा रहा है कि आने वाले समय में दोनों दलों के प्रतिनिधि एक दूसरे के कंट्रोल रूम में बैठकर चुनाव में होने वाले कार्यों को अमल में लाएंगे। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष अजय राय के मुताबिक इस पर बातचीत हुई। वैसे तो इस बात से दोनों पार्टियां सहमत हैं, लेकिन अभी अंतिम तौर पर इस पर चर्चा बाकी है। दोनों पार्टियों में तालमेल बना रहे, इसीलिए कंट्रोल रूम की बात सामने आई है, क्योंकि कंट्रोल रूम चुनावी प्रक्रिया के संचालन के लिए पार्टी के पास एक माध्यम होता है। इसी दौरान SP पार्टी ने सत्रह सीटों पर कोऑर्डिनेटरों की सूची भी सौंपी है। झारखंड के मांडू विधानसभा से तीन बार रहे बीजेपी विधायक जयप्रकाश पटेल बीजेपी का दामन छोड़ कांग्रेस में शामिल हो गए। बुधवार को वे दिल्ली स्थित कांग्रेस मुख्यालय में पार्टी में शामिल हुए। इस दौरान कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर, कांग्रेस विधायक दल के नेता आलमगीर आलम, पवन खेड़ा मौजूद रहे। आपको बताते चले कि पार्टी कार्यालय में झारखंड प्रभारी गुलाम अहमद मीर ने जेपी पटेल को कांग्रेस की सदस्यता दिलाई। इससे पहले वे बीजेपी में मुख्य सचेतक की भूमिका निभा रहे थे। वहीं कांग्रेस में शामिल होने के बाद जेपी पटेल ने कहा, मैं बीजेपी के विचारों से संतुष्ट नहीं था। आज मैं गर्व के साथ कह सकता हूं कि राहुल गांधी के नेतृत्व में इंडिया गठबंधन जो दौड़ रहा है, उसका परिणाम 2024 में हम दिखाएंगे। बता दें कि जेपी पटेल के कांग्रेस में शामिल होने के झारखंड की राजनीति में एक बार फिर से हलचल शुरू हो गई है। संभावना ऐसी जताई जा रही है कि जेपी पटेल को कांग्रेस हजारीबाग से लोकसभा चुनाव में उतार सकती है। आपको बता दें कि जेपी पटेल टुंडी विधानसभा से जेएमएम विधायक मथुरा महतो के दामाद है।
बिहार में सियासी दलों के नेताओं के खिलाफ आए दिन ED की छापेमारी हो रही है। इसी कड़ी में आरजेडी के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू यादव के करीबी और विधायक शंभूनाथ सिंह यादव के ठिकानों पर आज सुबह ईडी ने छापा मारा। जानकारी के मुताबिक शंभूनाथ सिंह यादव के चक्की स्थित आवास समेत उनके फ्लोर मिल, ईंट भट्टे समेत तेरह अलग अलग ठिकानों पर ईडी ने छापेमारी की। ईडी ने आज सुबह चार बजे से ही ये छापेमारी शुरू कर दी। इसी के साथ ही उनके मैनेजर के यहाँ भी ईडी ने छापेमारी की है। हालांकि इस बारे में कोई भी स्थानीय अधिकारी मीडिया से बात करने को तैयार नहीं है, लेकिन ऐसा माना जा रहा है कि ये छापेमारी लैंड फॉर जॉब मामले या फिर आय से अधिक संपत्ति अर्जित करने के मामले में की गई है। इसके अलावा जिला मुख्यालय के पास स्थित जासो में भी विधायक के एक अन्य ठिकाने पर छापेमारी की गई। वहीं जानकारी के मुताबिक शंभुनाथ सिंह यादव और उनके परिजनों को ईडी ने उनके आवास पर ही रोक कर रखा था और सभी से पूछताछ भी की। वहीं इस कार्रवाई की सूचना जैसे ही उनके समर्थकों को मिली, सभी समर्थक उनके आवास पर पहुंच गए, लेकिन आरजेडी विधायक के चक्की स्थित आवास को केंद्रीय सुरक्षा बलों ने चारों तरफ से अपने कब्जे में लेकर किसी को भी अंदर आने की अनुमति नहीं दी। भारत निर्वाचन आयोग के निर्देश पर बिहार सरकार ने प्रत्यय अमृत को गृह विभाग का अपर मुख्य सचिव बनाया है। प्रत्यय अमृत स्वास्थ्य विभाग और पथ निर्माण विभाग जैसे प्रमुख विभागों के भी अपर मुख्य सचिव रह चुके हैं। प्रत्यय अमृत मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के सबसे नजदीकी अधिकारियों में से एक माने जाते हैं। नीतीश कुमार ने जब से बिहार की सत्ता संभाली है, तब से प्रत्यय अमृत को प्रमुख विभागों की जिम्मेदारी मिलती रही है। वहीं अब ऐसे में नीतीश कुमार के खास माने जाने वाले प्रत्यय अमृत पर लोकसभा चुनाव संपन्न कराने की बड़ी जिम्मेदारी है। आपको बता दें कि बिहार में 40 सीटों पर सात चरणों में चुनाव होना है। वहीं 19 अप्रैल को पहला फेज होगा, जिसमें चार सीटों पर चुनाव होगा। चुनाव आयोग के निर्देश के बाद सामान्य प्रशासन विभाग ने प्रत्यय अमृत को लेकर नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। उत्तर प्रदेश ने पिछले 10 सालों में सियासत के कई बड़े बदलाव देखे। इस दौरान यूपी की सियासत के कई बड़े बड़े नेताओं और उनके दलों में सेंध लग गई। सिर्फ मुलायम की मैनपुरी और कांग्रेस की रायबरेली सीट ऐसी है जिसका तिलिस्म अभी तक बीजेपी नहीं तोड़ पाई है। लेकिन 2024 लोकसभा चुनाव में बीजेपी ने कमर कस ली है और वो बेताब है मैनपुरी और रायबरेली को भगवा ओढ़ाने के लिए। इसी वजह से बीजेपी एक नए चेहरे पर दांव लगाने की तैयारी कर रही है। दरअसल मैनपुरी लोकसभा क्षेत्र से यादव बाहुल्य है, जिस वजह से इसे मुलायम और SP पार्टी का किला माना जाता है। मैनपुरी सीट से सन उन्नीस सौ चौरासी से 2019 तक सिर्फ यादव ही सांसद रहे हैं। तो वहीं दूसरी तरफ बीजेपी मैनपुरी सीट के लिए मजबूत विकल्पों को लेकर मंथन कर रही है और सामाजिक समीकरण साधने के लिए मजबूत चेहरे और समाज पर पकड़ रखने वाले प्रत्याशियों को वो टिकट देने की कवायद में जुटी हुई है।
पूर्व केंद्रीय मंत्री और आरएलएम के राष्ट्रीय अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा ने सीट शेयरिंग पर नाराजगी को लेकर चल रही चर्चाओं पर पूर्ण विराम लगा दिया है। उन्होंने मीडिया के सामने यह बात रखी है कि वे नाराज नहीं थे, लेकिन हर पार्टी की इच्छा होती है कि वो ज्यादा सीटें मिले। इसी के साथ उपेंद्र कुशवाहा ने आगे कहा, मीडिया में खबरें चल रही थी कि मैं नाराज हूं, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है। बातचीत पूरी हो गई, सारी बातों पर सहमति बन चुकी है। बिहार में एनडीए एकजुट है और फिर से नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री बनाना है। इस संकल्प के साथ हम मैदान में उतर रहे हैं। आपको बता दें कि बिहार की 40 लोकसभा सीटों पर बिहार एनडीए में बंटवारा हो गया। बीजेपी को 17, जेडीयू को 16, एलजेपीआर को 5, उपेंद्र कुशवाहा और जीतन राम मांझी को एक एक सीट दी गई है। जिसके बाद से ये बात सामने आ रही थी कि उपेंद्र कुशवाहा नाराज है, लेकिन अब उन्होंने दावा किया है कि बिहार में एनडीए गठबंधन 40 में से 40 सीट जीतने का काम करेगी। साथ ही उन्होंने कहा कि वो पहले भी कभी नाराज नहीं थे और आज भी नाराज नहीं है। जन अधिकार पार्टी के अध्यक्ष पप्पू यादव पिछले कुछ समय से पूर्णिया लोकसभा सीट पर चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहे हैं। इसी सिलसिले में प्रणाम पूर्णिया नाम से उनका कैंपेन चल रहा है। चर्चा है कि कांग्रेस कोटे से उनको महागठबंधन का उम्मीदवार बनाया जा सकता है। हालांकि ये भी खबर है कि इसके लिए राष्ट्रीय जनता दल तैयार नहीं है। आपको बता दें कि मंगलवार की रात को पप्पू यादव ने लालू यादव और तेजस्वी यादव से मुलाकात की और दोनों को मनाने की कोशिश की। जेपी प्रमुख पप्पू यादव ने खुद सोशल मीडिया पर तस्वीर शेयर करते हुए जानकारी दी है कि उन्होंने लालू और तेजस्वी से मुलाकात की है। पप्पू ने अपने आधिकारिक एक्स हैंडल पर बताया है कि पिता तुल्य लालू यादव और भाई तेजस्वी यादव से मुलाकात की। इस बारे में पप्पू यादव ने अपने एक्स हैंडल पर कहा, आज अभिभावक पिता तुल्य आदरणीय लालू जी और माननीय नेता प्रतिपक्ष भाई तेजस्वी जी के साथ पारिवारिक माहौल में मुलाकात हुई। मिलकर बिहार में बीजेपी को जीरो पर आउट करने की रणनीति पर चर्चा हुई। बिहार में इंडिया गठबंधन की मजबूती, सीमांचल, कोसी, मिथिलांचल में 100% सफलता लक्ष्य है। साथ ही आपको यहां बताते चले कि पप्पू यादव मधेपुरा सीट से दो बार आरजेडी के सिंबल पर लोकसभा का चुनाव जीत चुके हैं। हालांकि बाद में लालू परिवार से मतभेद के कारण उनको पार्टी छोड़ना पड़ा। वहीं साल 2015 में तेजस्वी यादव और तेज प्रताप यादव के विधानसभा चुनाव लड़ने पर उन्होंने जिस तरह के बयान दिए थे, उससे आज भी लालू परिवार नाराज है। दरअसल पप्पू ने कहा था कि अगर लालू यादव के बेटे चुनाव जीत जाएंगे तो वो राजनीति से संन्यास ले लेंगे। हालांकि रिजल्ट आने के बाद उन्होंने अपने बयान को वापस भी ले लिया, लेकिन रिश्ते में खटास कम नहीं हुई। नवादा जेल ब्रेक कांड और शेखपुरा के जेडीयू विधायक पर हमले के मामले में 17 साल की सजा काटने वाले 60 वर्षीय अशोक महतो ने शादी रचा ली है। आपको बताते चले कि 17 साल की सजा काटने और कानूनी बाध्यता के कारण अशोक महतो चुनाव नहीं लड़ सकते। ऐसे में आरजेडी अध्यक्ष लालू यादव ने उनकी शादी कर पत्नी को उम्मीदवार बनाने की सलाह दी है, जिसके बाद आनन फानन में उनके लिए लड़की खोजी गई। उन्होंने ये शादी अपने समर्थकों की मौजूदगी में मंगलवार को पटना के एक मंदिर में रचाई।
अशोक महतो की पत्नी मुंगेर के बुरियारपुर गांव की रहने वाली है। जानकारी के मुताबिक अशोक महतो की पत्नी मुंगेर लोकसभा सीट से आरजेडी की उम्मीदवार हो सकती है। लालू यादव की तरफ से उनको पहले ही चुनाव की तैयारी करने को बोल दिया गया है। हालांकि अशोक महतो मूल रूप से नवादा के रहने वाले हैं और आरजेडी की तरफ से उनको जेडीयू सांसद ललन सिंह के खिलाफ मुंगेर से लोकसभा चुनाव लड़ने को कहा गया है। बता दें कि अशोक महतो कुशवाहा जाति से आते हैं। उत्तर प्रदेश के बदायूं जिले में हुए डबल मर्डर केस को लेकर अब SP प्रमुख अखिलेश यादव ने योगी सरकार पर जमकर निशाना साधा है। अखिलेश यादव ने कहा कि यह घटना प्रशासन और सरकार की नाकामी का नतीजा है। जीरो टॉलरेंस वाली सरकार की नीति जीरो है। इसी के साथ SP प्रमुख ने बीजेपी के ऊपर आरोप लगाते हुए कहा कि बीजेपी हर घटना से राजनीतिक लाभ लेने का काम करती है। गौरतलब है कि बदायूं जिले में एक युवक ने अपने ही पड़ोस में रहने वाले दो मासूम बच्चों की हत्या कर दी। जिस वक्त वह घटना को अंजाम दे रहा था उस वक्त मृतका की मां हर बात से अनजान होकर अपने बच्चों के हत्यारों के लिए चाय बना रही थी। घटना के बाद पीड़ित परिवार ने साजिद और अन्य मुस्लिम लोगों की दुकान में तोड़फोड़ कर आग लगा दी। बिहार में लोकसभा चुनाव से पहले सबसे अधिक निशाने पर कोई नेता है तो वो है सीएम नीतीश कुमार। इसी कड़ी में जन सुराज यात्रा के संयोजक और चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर ने एक बार फिर से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर निशाना साधा है। तो वहीं प्रशांत किशोर के बयान से जेडीयू भड़की हुई है। बता दें कि प्रशांत किशोर ने कहा है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अभी कहाँ खड़े हैं और 10 दिन बाद कहाँ चले जाएंगे उन्हें खुद पता नहीं है। पिछले सात महीने से जब उन्हें प्रधानमंत्री उम्मीदवार बनाने की चर्चा हो रही थी और इंडिया का संयोजक बनाने की चर्चा हो रही थी, तब भी मैंने कहा था कि ये भागने वाले हैं, ये पलटने वाले हैं। इसी के साथ प्रशांत किशोर ने आगे कहा, जैसे ही मैंने कहा कि नीतीश कुमार को महागठबंधन में पांच सीटें मिलने वाली है, उन्होंने आनन फानन में एक खिड़की बीजेपी के लिए खोल दिया और डर के मारे बीजेपी में घुस गए। अब बीजेपी की मदद से सीटें जीत जाएंगे और फिर बादशाह बनने लगेंगे, फिर बोलेंगे हमसे ज्यादा पॉपुलर कोई नहीं है।
फिलहाल इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए mahua khabar.